Brown rice हल्का येलो कलर का चावल होता है। इस चावल का टेस्ट व्हाइट चावल जैसा नहीं होता है, पर हेल्थ के लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। बॉडी में अननेसेसरी पोषक तत्व यानी कि बिना मतलब के जो पोषक तत्व रहते हैं ना, उनको मेंटेन करने में मदद करता है। जिन लोगों को शुगर है, इस चावल का यूज़ करें या फिर हेल्थ कॉन्शियस लोगों को भी इस चावल का यूज़ करना चाहिए। हमने बनाया है brown rice cabbage matar pulao. आप उसे जुड़ना चाहते हैं तो indian's kitchen queen को सब्सक्राइब कीजिए। recipe अच्छी लगती है तो लाइक का बटन दबाना बिल्कुल ना भूलिए। हमने ये दो कप Brown rice लिया है। एक कप मैंने बाउल में पहले ऐड कर लिया था और ये दूसरा कप फिर से ऐड कर देती हूँ। वाटर ऐड करेंगे और राइस को ना धुल करके साफ कर लेंगे। इस चावल में मार नहीं होता है जो फैट को बढ़ाने का काम करता है, इसलिए सेहत के हिसाब से इस चावल को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये देखिए कितनी बढ़िया क्लीन चावल साफ हो चुके हैं। अब हम कढ़ाई रखते हैं और इसमें ऑयल डालते हैं। ऑयल जब अच्छे से गर्म हो जाए तब वन टीस्पून हम क्यूमन सीड्स ऐड कर देंगे। इसे तड़का लगाएंगे। एक दो लौंग ऐड कर देंगे। वन इलायची हमने यहाँ पर ऐड कर दिया है और छोटे छोटे दो टुकड़े दालचीनी के ऐड कर दिए है, इसे तड़का लग जाएगा। एक तेज पान हमने तोड़ करके ऐड कर दिया है और फिनल सीड्स यहाँ ऐड कर दिए हैं, इसे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। अब मटर का सीजन है तो मटर ऐड कर देंगे। मटर का सीजन ना हो तो सोया बड़ी, पनीर, पीनट्स वगैरह ऐड कर सकते हैं। अब कैबेज भी ऐड कर देंगे, पोटैटो ऐड कर देंगे, टमाटर भी ऐड कर दी हैं थोड़ी सी खटास के लिए। One teaspoon coriander powder, red chilli powder और बढ़िया से कलर के लिए टर्मरिक पाउडर ऐड करके अच्छे से मिक्स कर देंगे। मसाले और सब्जियां अच्छे से भुनने के बाद वन टीस्पून गरम मसाला ऐड कर देंगे। अच्छे से मिक्स हो जाएगा और फिर Brown rice हमने धुल कर रखे हैं उन्हें ऐड कर देंगे। चावल सब्जियां अच्छे से मिक्स हो जाएं और थोड़े से भुन जाएं तभी इसका बढ़िया टेस्ट आता है। पाँच से सात मिनट का जो वक्त होता है इन सभी चीज़ों को भूनने में, फ्राई करने में हमें लग जाता है, तभी इसका टेस्ट बढ़िया आता है। और जितना हमने चावल लिया है उसे दो गुनी क्वांटिटी में तो हम पानी ऐड ही करेंगे, पर हमने सब्जियां भी ऐड करी है ना, तो हम एक कप एक्स्ट्रा पानी यहाँ पर ऐड कर देंगे। और चावल ना थोड़ा सा कड़क होता है और हमने कुछ सब्जियां भी ऐड करी हैं, तब दो कप चावल के लिए पाँच कप पानी ऐड कर देंगे। अपने स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और ढक देंगे, कुछ देर पकने देंगे। गैस की फ्लेम हाई कर देना है। दस मिनट के बाद आप देख सकते हैं चावल कितनी बढ़िया तरीके से तैयार हो चुका है, पर अभी इसमें कुछ कण बाकी हैं जो चावल के बीचों बीच का जो भाग रहता है ना, पकने के लिए बच जाता है। और चावल में पानी भी कुछ मात्रा में बाकी है, हम फिर से ढक देते हैं। गैस की फ्लेम एकदम लो कर देते हैं। कुछ देर बाद आप देख सकते हैं कितना खिला खिला चावल पक करके तैयार हुआ है। इस पुलाव को बढ़िया सा टेस्ट देने के लिए एक चम्मच घी का ऐड कर देंगे। आप लोग इस तरीके से पुलाव नहीं बनाते हैं तो बनाना शुरू कर दीजिए, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। और कोरिएंडर लीव्स से ना गार्निशिंग कर देंगे और चाहें तो और भी खटाई के लिए एक नींबू निचोड़ देंगे।
घी, कोरिएंडर लीव्स को अच्छे से मिक्स कर दीजिए, तभी नींबू और इन सभी चीज़ों का टेस्ट आएगा। सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे। तैयार है brown rice cabbage matar pulao. मेरे चैनल में bhandare wali khichdi, Muharram special, veg khichda या पुलाव की recipe भी मिल जाएगी। एंजॉय करो। Bye bye.